नमस्कार दोस्तों, आज है 8 मई 2020 और मैं स्वागत करता हूं आपका Yuvayana current affairs quiz में। तो दोस्तों चलिए बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं अपना आज का Current Affairs Quiz. देखिए इसका पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड 19 के कारण विदेशों में फंसे भारतीयों को स्वदेश लाने के लिए भारतीय नौसेना ने कौन सा अभियान शुरू किया है? ऑप्शन है, ए है मिशन कोविड 19, बी है मिशन समुद्र सेतु, सी है मिशन राहत और डी है मिशन जलयान। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मिशन सेतु। देखिए कोरोना की वजह से दुनिया के तमाम देशों में फंसे भारतीयों को स्वदेश लाने का महाअभियान गुरुवार से शुरू हुआ है। देखिए वंदे भारत मिशन के नाम से इस अभियान के पहले चरण में खाड़ी के देशों America, Britain, Singapore, Maldives, Bangladesh और कुछ अन्य देशों से 64 उड़ानों और नौसेना के 3 जहाज़ों से कुल 14,800 लोगों को स्वदेश लाया जाएगा। नौसेना ने अपने अभियान को क्या है, समुद्र सेतु का नाम दिया है और इन अभियानों में उन्हीं को लाया जाएगा जो क्या है, कोरोना से मुक्त हैं। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए नाम क्या रखा है नौसेना ने, समुद्र सेतु, और इस महाअभियान का जो है वो नाम है वो क्या है, वंदे भारत मिशन। और कहाँ कहाँ से लाया जाएगा, देखिए खाड़ी के देशों से, अमेरिका, ब्रिटेन, सिंगापुर से, मालदीव से, बांग्लादेश से और कुछ अन्य देशों से। और कितनी है, 64 उड़ानें हैं और नौसेना के कितने हैं, 3 जहाज़ों से कुल कितने, 14,800 लोगों को लेकर के आया जा रहा है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। देखिए हाल ही में किस देश ने यह दावा किया है कि उसने कोविड 19 पर मोनोक्लोनल, अ, क्लोनल तरीके से हमला करने वाली वैक्सीन का निर्माण किया है? ऑप्शन देख लेते हैं, ए है रूस, बी है यूएसए, सी है इजराइल और डी है फ्रांस। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी इजराइल। देखिए हाल ही में इजराइल के रक्षा मंत्री नफ्ताली बेनेट ने यह कहा है, यह दावा किया है कि उनके देश में वैज्ञानिकों ने कोरोना वायरस से लड़ने वाली एंटीबॉडी को विकसित करने में सफलता हासिल कर ली है। इजरायली रक्षा मंत्री के दफ्तर से बयान ज-, जारी बयान में कहा गया है कि यह टीका मोनोक्लोनल तरीके से कोरोना वायरस पर हमला करता है और बीमार लोगों के शरीर के अंदर ही कोरोना वायरस को ख़त्म कर देता है। तो क्या है कि एक ये बहुत अच्छी खबर मानी जा रही है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसकी जो PDF है इस हमारे Current Affairs Quiz की, वो हमने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है और साथ के साथ क्या है कमेंट बॉक्स में भी उसका लिंक दिया हुआ है, तो आप वहां से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो है 5 मई को संपूर्ण विश्व में विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया। वर्ष 2020 में इस दिवस की थीम क्या थी? ऑप्शन देख लेते हैं, ए है इनफ अस्थमा डेथ्स, बी है अस्थमा डेथ्स, सी है अस्थमा डेथ सीरियस या फिर डी है टू विक्टिम अस्थमा। और दोस्तों इसका सही उत्तर है option A enough asthma deaths.
चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो है हाल ही में उत्तरी कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन को कौन से देश के देश ने नाजी जर्मनी जीत की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर द्वितीय विश्व युद्ध का स्मृति मेडल पुरस्कार से सम्मानित किया है? ऑप्शन देख लेते हैं। ए है रूस, बी है चीन, सी है मंगोलिया और डी है ईरान। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रूस। देखिए, हाल ही में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने नाजी जर्मनी पर जीत की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर उत्तरी कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन को द्वितीय विश्व युद्ध का स्मृति मेडल से सम्मानित किया है। और किम को यह सम्मान जो है वो सोवियत संघ ने उन सैनिकों की स्मृति को संरक्षित करने के लिए दिया है, दिया गया है जिनकी द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान क्या है उत्तरी कोरिया में मौत हुई थी। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो है हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कोविड 19 से लड़ने के लिए आयुष कवच कोविड ऐप, कौन सी ऐप है? आयुष कवच कोविड ऐप लॉन्च किया है। ऑप्शन देख लेते हैं। ए है राजस्थान, बी है उत्तर प्रदेश, सी है झारखंड और डी है बिहार। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। देखिए, हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय योगी जी ने क्या किया है कि आयुष कवच कोविड ऐप लॉन्च किया। कौन सा? आयुष कवच कोविड ऐप लॉन्च किया है। और इस माध्यम से क्या है, लोगों को आयुर्वेद के माध्यम से इम्यूनिटी बढ़ाने की जानकारी दी जाएगी। आपको ये ध्यान रखना है कि इस ऐप का क्या इस्तेमाल होगा कि आयुर्वेद के माध्यम से लोगों को इम्यूनिटी बढ़ाने की जानकारी देने के लिए ऐप बनाई गई है। कहाँ, किस प्रदेश ने बनाई है? उत्तर प्रदेश ने बनाई है। और मुख्यमंत्री कौन है? माननीय योगी आदित्यनाथ जी हैं। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो है हाल ही में ग्रामीण स्व सहायता समूहों के लिए बाजार उपलब्ध कराने के लिए कौन से मंत्रालय ने government e market plus portal पर 10 सरस कलेक्शन डैशबोर्ड शुरू किया है? ऑप्शन देख लेते हैं। ए है ग्रामीण विकास मंत्रालय, बी है कृषि एवं कल्याण मंत्रालय और सी है वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय और डी है पर्यटन मंत्रालय। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ग्रामीण विकास मंत्रालय। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो है हाल ही में विश्व का कौन सा पहला देश है जो कोविड 19 के संक्रमण के बाद भी अपने देश में फुटबॉल सत्र का आयोजन करने जा रहा है? ऑप्शन देख लेते हैं। ए है रूस, बी है कतर, सी है दक्षिण कोरिया और डी है जापान। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दक्षिण कोरिया। देखिए, दक्षिण कोरिया का जो फुटबॉल सत्र है वो कोरोना विषाणु के संक्रमण के कारण कितने दो महीने के विलंब के बाद से अब शुरू होने जा रहा है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो है विश्व का कौन सा ऐसा देश है जिसने पहचान, परीक्षण और उपचार कार्यक्रम से कोरोना महामारी को नियंत्रित कर लेने में सफलता प्राप्त की है? ऑप्शन देख लेते हैं। ए है स्पेन, बी है तुर्की, सी है जापान और डी है दक्षिण कोरिया। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दक्षिण कोरिया।
बढ़ते हैं अपने नवे प्रश्न की ओर, जो है हाल ही में वित्त मंत्रालय द्वारा जारी की गई रिपोर्ट में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत उनतालीस करोड़ लाभार्थियों को डिजिटल भुगतान प्रणाली से अब तक कितने रुपए की वित्तीय मदद की जा चुकी है? किससे? देखिए, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत उनतालीस करोड़ लाभार्थियों को डिजिटल भुगतान, किससे? डिजिटल भुगतान प्रणाली से। ऑप्शन देख लेते हैं, ए है बीस हज़ार पाँच सौ करोड़, बी है चौंतीस हज़ार आठ सौ करोड़, सी है छब्बीस हज़ार दो सौ साठ करोड़ और डी है उनतीस हज़ार छः सौ करोड़। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चौंतीस हज़ार आठ सौ करोड़। देखिए, वित्त मंत्रालय द्वारा जारी की गई रिपोर्ट में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत उनतालीस करोड़ लाभार्थियों को डिजिटल भुगतान प्रणाली से अब तक चौंतीस हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए की वित्तीय मदद दी जा चुकी है। कितने की? चौंतीस हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए की वित्तीय मदद दी जा चुकी है। वित्त मंत्री वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 26 मार्च को 1.7 लाख करोड़ रुपए के इस पैकेज की घोषणा की थी। और इसके तहत क्या है, सरकार ने गरीबों को मुफ्त खाद्यान्न उपलब्ध कराया है और साथ ही महिलाओं और बुजुर्गों और किसानों के लिए क्या किया है, नगद भुगतान की भी घोषणा की थी। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो है हाल ही में पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड ने स्वास्थ्य कर्मियों के लिए व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपीई किट बनाने के लिए कौन से भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान से हाथ मिलाया है? ऑप्शन देख लेते हैं, ए है आईआईटी दिल्ली, बी है आईआईटी मद्रास, सी है आईआईटी कानपुर और डी है आईआईटी खड़गपुर। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए आईआईटी दिल्ली। क्या किया है PNB housing finance finance limited ने क्या किया है, स्वास्थ्य कर्मियों के लिए व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपीई किट बनाने के लिए इससे हाथ मिलाया है, जो है आईआईटी दिल्ली। अब देखिए इसमें क्या है कि इन्होंने करार जो किया आईआईटी दिल्ली के साथ किया है और इसमें क्या है कि धोने योग्य और पुनः इस्तेमाल होने वाली पीपीई किट के विनिर्माण के लिए विशिष्ट प्रोटोटाइप सामग्री और शोध के विकास में सहयोग करेगा। कौन करेगा? आईआईटी दिल्ली करेगा। किसके लिए? पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस के लिए। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो है हाल ही में कौन से राज्य ने स्वास्थ्य कर्मियों एवं अन्य कोरोना योद्धाओं के साथ मारपीट तथा दुर्व्यवहार करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के लिए राज्य जन स्वास्थ्य एवं महामारी नियंत्रण अध्यादेश 2020 को मंजूरी प्रदान की है? किसको मंजूरी प्रदान की है? राज्य जन स्वास्थ्य एवं महामारी नियंत्रण अध्यादेश 2020 को मंजूरी प्रदान की है। ऑप्शन देख लेते हैं, ए है उत्तर प्रदेश, बी है महाराष्ट्र, सी है छत्तीसगढ़ और डी है झारखंड। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। आइए बढ़ते हैं अपने आखिरी प्रश्न की ओर, जो है हाल ही में किस देश के टेनिस खिलाड़ी यूसुफ होसम पर आजीवन प्रतिबंध लगा दिया गया है? ऑप्शन देख लेते हैं, ए है कतर, बी है मिस्र, सी है सर्बिया और डी है रूस। और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मिस्र। देखिए मिस्र के कौन है खिलाड़ी हैं? यूसुफ होसम। और कौन से खेल के हैं ये? टेनिस खिलाड़ी हैं, जिन पर क्या है आजीवन का प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के प्रश्न की ओर, जो है आपको बताना है कमेंट के माध्यम से यूनिसेफ का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है। ऑप्शन देख लेते हैं, ए है न्यूयॉर्क, बी है जिनेवा, सी है बान और डी है नैरोबी। और क्या करना है आपको, इसका उत्तर देना हमें कमेंट के माध्यम से।
तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं आपसे कल के अंक में। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और अपना जो आंसर है उसे कमेंट कीजिए, और साथ के साथ क्या है कि आप अपनी फीडबैक भी हमें दे सकते हैं। अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारी पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कीजिए और आप चाहें तो उसे शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो इसको सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कल के अंक में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।